पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय ram vilas paswan के बेटे और लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan हमेशा ही सुर्खियों में बने रहते हैं। वही आपको पता ही है कि chirag paswan राजनीति में आने से पहले फिल्मों में भी अपना किस्मत आजमा चुके हैं। वही एक बार फिर से चिराग ने अपने फिल्मी करियर को लेकर बयान दिया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल की कुर्सी के मजबूत दावेदारी और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर लगातार हमलावर होने वाले chirag paswan एक बार फिर से चर्चाओं में बने हुए हैं। राजनीति में एंट्री करने से पहले बॉलीवुड अभिनेता रहे चिराग ने अपने पिछले करियर की चर्चा करते हुए kangana ranaut के बारे में बातचीत की है। उन्होंने कहा है कि अच्छा हुआ है कि मिले ना मिले हम मूवी उस समय आई थी। इस समय मैं कंगना के साथ एक्टर होता तो वो रोज नेपोटिज्म को लेकर क्लास लगाती। एक डिजिटल मीडिया से बातचीत करते हुए chirag paswan ने हल्के अंदाज में कहा कि नेपोटिज्म को लेकर कंगना बहुत ही ज़्यादा मुखर है और अगर आज मैं उनके साथ फिल्म कर रहा होता तो शायद वो मुझे कभी नहीं छोड़ती।
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा एक सौ सात, उनहत्तर, एक सौ इकतीस क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान perfection IAS, Kumar tower, boring road, Patna.
आपको बता दें कि chirag paswan ने बॉलीवुड छोड़ने और अपने पूर्णकालिक राजनेता बनने से पहले kangana ranaut के साथ एक फिल्म में अभिनय किया था। उन्होंने निजी चैनल को दिए एक इंटरव्यू में कहा कि भगवान का शुक्र है कि मैंने उस समय कंगना के साथ ये फिल्म की थी। अगर मैंने ये फिल्म अब की होती तो वो हर दिन मेरा क्लास लगाती, वह हर दिन भाई भतीजावाद को लेकर उन्हें खरी खोटी सुनाती। वहीं कंगना के साथ अपनी दो हज़ार ग्यारह की फिल्म मिले ना मिले हम के संबंध में बातचीत करते हुए chirag paswan ने कहा कि भगवान का शुक्र है कि ये फिल्म मैंने कंगना के साथ हमारे वक्त में की। chirag paswan ने कहा कि वो जिस तरह से मुद्दों को उजागर करती है, ऐसे में रोज मेरा क्लास लगाती। इसके साथ ही जब chirag paswan से भाई भतीजावाद को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि लोग दोनों उद्योगों में भाग्य का फैसला करते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी सुपरस्टार या प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति के बेटे हैं। एक बड़े व्यक्तित्व का सुपुत्र या सुपुत्री होना आपका सौभाग्य हो सकता है, बल्कि काबिलियत नहीं। उन्होंने कहा कि ये आपका सौभाग्य हो सकता है लेकिन आपकी क्षमता नहीं। वही फिल्मी दुनिया को छोड़ने को लेकर जब chirag paswan से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि बॉलीवुड में एक छोटे से कार्यकाल ने उन्हें ये स्पष्ट कर दिया कि वो जीवन में क्या करना चाहते हैं। उन्होंने कहा, वैसे बॉलीवुड को मैंने नहीं छोड़ा, बॉलीवुड ने मुझे छोड़ दिया। मुझे लगता है कि मैं इसके लिए नहीं बना था। हर किसी का बचपन का एक शौक होता है, मेरा भी शौक था। स्कूल कॉलेज में लोग ये कहते थे कि आप अच्छा दिखते हैं, अच्छा बोलते हैं, आपको बॉलीवुड में कोशिश करना चाहिए, इसलिए लेकिन फिर उन्हें ये एहसास हो गया कि रिहर्सल करना, संवाद रटना और मेकअप करना उनके बस का बात नहीं है। तो आपका chirag paswan के इस बयान पे क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।